काफी समय तक एक दूसरे का पीछा करने के बाद एक और जोड़ी आखिरकार मिलन तक पहुँच गई ये नौजवान माधा तेंदुआ अब अकेली नहीं है ये अपने नए इलाके पर राज करने वाली शांदार नर के पास पहुँच गई ये सच बात है कि सवाना में नरों को बिल्कुल तंदुरुस्थ होना चाहिए और माधा तेंदुआ को संतुष्ट करने के लिए तो वाकई बहुत दमखम चाहिए माधा तेंदुआ अपनी पसंद की चीज हासिल करने में जरा भी नहीं हिचकेचाती मिलन के लिए यही पहल करती है